आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आज मुझे इस क्वेश्चन में बोला गया है what value should be reported for the buret reading shown for the coloured solution ठीक है तो इस डायग्राम में जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक डिवीज़न है। अगर आप अच्छे से देखें तो आपको दो कलर का अच्छा सा डिवीज़न दिख जाएगा। ठीक है तो यहाँ मुझे पूछा गया है कि इसका रिपोर्ट क्या करेंगे हम buret reading 22.3, 22.30, 22.36, 22.40 ठीक है तो यहाँ पे ए और बी ऑप्शन तो सेम है। ठीक है तो सबसे पहले आप देख लेते हैं यहाँ पे कि आपका जो आंसर होगा वो मेरे अकॉर्डिंग होना चाहिए 22 पॉइंट कितना? One two three twenty two point three मतलब ए और बी आपका सही आंसर होगा क्योंकि दोनों में सेम ऑप्शन दिए रहते हैं। ठीक है सी और डी ठीक है, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि सी और डी क्यों नहीं होगा। 22.4 आप रिपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है, या आप ये बोल सकते हैं कि आपको ये आधा खाली दिख रहा है यहाँ पे तो आप इसको बोल देंगे कि 22.336 होगा, पर नहीं, ये 22.36 ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसका जो टचिंग पॉइंट है वो कहाँ पे है 22.3 पे, ठीक है, ये वाला जो पॉइंट है, ठीक है, आप इसको अच्छे से देखिए कि यहाँ जो ये टच हो रहा है वो कहाँ पे हो रहा है 22.3 पे, तो ये 22.3 होगा। और अगर आप 22.4 बोल देंगे तो ये एक एमएल का यहाँ पे एक्स्ट्रा ये लिक्विड आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है पॉइंट वन एमएल का एक्स्ट्रा लिक्विड आ जाएगा। तो आपका ये दोनों ऑप्शन सही नहीं होगा, आपका ऑप्शन ए और बी सही होगा। यहाँ पे ये सेम ऑप्शन देने का मतलब ये है कभी कभार बच्चे एक ही कर देते हैं ऑप्शन को और दूसरा भूल जाते हैं, ठीक है। तो मल्टीपल चॉइस में आपको ये ध्यान रखना है कि आपको दोनों ऑप्शन मार्क करने हैं, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।